Hello student, welcome to our YouTube channel. जैसा कि हमने कंप्लीट किया था हेट्रोस्फीयर तक, तो आज हम लोग इस टॉपिक से स्टार्ट करेंगे और इसके आधार पर जो भी आपको टॉपिक मुझे इंपॉर्टेंट लगता जाएगा मैं उसके नोट्स भी प्रोवाइड करती जाऊंगी और इसके अलावा इसके साथ हम इस चैप्टर के कंप्लीट होने पर क्वेश्चन आंसर भी करते जाएंगे। ठीक है, तो साथ साथ में सब कुछ कंप्लीट होते जाएगा। और यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके रखिए ताकि ये रिमाइंड में रहे, माइंड में रहता रहे कि हाँ ये आ रहा है और आप अच्छे से कर पाएँ। और प्लीज़ शेयर ज़रूर करिए ताकि और भी बच्चों को लाभ मिल सके। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि variation of temperature with altitude, यानी ऊंचाई के साथ तापमान का किस तरह से परिवर्तन होता है। तो हम क्या जानते हैं कि जैसा कि ये चित्र में दिखाया गया है कि तापमान रेखा को देखने पर इसमें होने वाले परिवर्तन का पता चलता है। तो नीचे से ऊपर जा जाएंगे तो तापमान रेखा में तब बाईं ओर की ओर जाते हैं तापमान क्या होता है, घटते जाता है, और दाईं ओर जाते हैं तो तापमान बढ़ता जाता है। यानी कि स्ट्रेटोस्फीयर और थर्मोस्फीयर के ऊपर जाने पर तापमान बढ़ता है और ट्रोपोस्फीयर और मेसोस्फीयर में ऊपर जाने से तापमान घटता है। ठीक है, यानी कि तापमान का क्या है, तापमान ऊंचाई के साथ यह एक परिवर्तन जटिल प्रक्रिया है। यानी कि पृथ्वी की सतह के निकट तापमान औसत कितना होता है, 6.5 प्रति 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड प्रति 1000 मीटर की दर से घटते जाता है। यानी कि इस परिवर्तन में अब इसमें बहुत सब बहुत सारे ऐसे होते हैं जो जलवाष्प हुआ, ये सब क्या भूमिका निभाते हैं। यानी कि वायु की आधा वायु की आर्द्रता, यानी कि जितना भी ह्यूमिडिटी होगा उसके वो जितना टेम्परेचर को प्रभावित करते जाता है। जितना ह्यूमिडिटी होगा टेम्परेचर क्या होगा, यदि वायु में जलवाष्प की मात्रा ज़्यादा होगी तो टेम्परेचर क्या होगा, कम होते जाता है। हम इसको एक और तरीके से भी, जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ, तो as you increase in elevation there is a less air above the pressure presence, यानी कि as you increase in elevation, elevation जैसे जैसे बढ़ता जाएगा, हाँ, तो हमारा क्या होगा कि there is a less air. यहाँ पर क्या है कि पृथ्वी के ऊपर लेस एयर होता जाएगा तो क्या होगा, प्रेशर डिक्रीज डिक्रीज होता जाएगा, प्रेशर कम होता जाएगा। प्रेशर डिक्रीज होगा तो एयर क्या होगा कि एयर के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो स्प्रेड आउट होंगे, यानी एयर एक्सपैंड होगा। ठीक है, एयर एक्सपैंड होगा एंड द टेम्परेचर डिक्रीजेज, यानी कि जैसे जैसे वो टेम्परेचर अल्टीट्यूड बढ़ता जाएगा टेम्परेचर डिक्रीज होता जाएगा, यही हमें बताया जा रहा है। Thus the air temperature is highest near the surface. ठीक है, वो क्या होगा कि सरफेस के आसपास जो होता है वो टेम्परेचर जो सरफेस के पास है वो हाईएस्ट होता है और जैसे जैसे एल्टीट्यूड बढ़ता जाएगा टेम्परेचर क्या होगा कि इंक्रीज, एल्टीट्यूड जैसे जैसे इंक्रीज होता जाएगा टेम्परेचर घटता जाएगा। Therefore air pressure decreases, air pressure decrease होगा। वी इंक्रीज एल्टीट्यूड, जैसे जैसे हम अपना एल्टीट्यूड ऊंचाई की तरफ बढ़ते जाएंगे तो, तो the air density depends on the both the temperature and the pressure. Air density दोनों चीज़ों पर डिपेंड करता है, टेम्परेचर पर भी और प्रेशर पर भी, through the equation of state and also decrease with increase altitude. जैसे जैसे इंक्रीज होता है एल्टीट्यूड में, जो, जो दोनों का इक्वेशन है वो इक्वेशन ऑफ स्टेट पे डिपेंड करता जाएगा। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर मैंने बहुत सारा, मान लीजिए टोमेटो, हम जनरली टोमेटो को लेते हैं, तो टोमेटो रखा हुआ है, ठीक है, ये इतने सारे टोमेटोज हैं। तो जो आप देखेंगे कि जो लास्ट वाला जो प्रेशर होगा, लास्ट वाले जो नीचे वाले जो टोमेटोज होंगे एक पर एक रखते जाएंगे तो जो लास्ट वाला टोमेटोज होगा इस पर सबसे ज़्यादा हाईएस्ट मैक्सिमम प्रेशर होगा, ठीक है। और ये जैसे जैसे ऊपर की तरफ जाएंगे हम, यहाँ पर लेस प्रेशर होते जाएगा, यानी कि जो सबसे जो कम प्रेशर होगा वो ये सबसे वाले ऊपर वाले टोमेटो के ऊपर होगा। जो सबसे हाईएस्ट प्रेशर होगा वो क्या होगा कि कन्वेक्शन करंट एंड स्ट्रॉम। हम लोग क्या जानते हैं कि वायुमंडलीय तापमान और दबाव के में परिवर्तन के आधार पर हवा का प्रभाव भी, हवा का, हवा का प्रभाव पर असर पड़ता है, जिस कारण कई घटनाएं देखने को मिलती हैं। हम आंधियाँ आती हैं, आंधी क्यों आती है, तो हम लोग क्या जानते हैं कि जैसे सूर्य का तापमान, सूर्य का ताप पृथ्वी के ऊपर पड़ता है तो पृथ्वी के संपर्क में जितनी भी आने वाली जो वायु है वो क्या हो जाती है, वो गर्म होने लगती है, ठीक है, आसपास के एयर को गर्म करती जाती है। और गर्म होने के कारण इनका घनत्व क्या होता है, कम हो जाता है। और ये उसके बाद ये लोग जब गर्म होगा तो क्या होगा, ऊपर की तरफ ये उठेगा, ऊपर की तरफ उठता है और उत्प्लावन बल जो होता है बाउंसी कारण ये ऊपर उठती है और ऊपर उठने पर टेम्परेचर क्या होने लगता है, कम हो जाता है। अब ऊपर जाएंगी तो ये क्या होंगी, ठंडी होंगी, ठंडी होने पर उनका क्या होगा, वाष्प में ये लोग कन्वर्ट हो जाएंगे। उसके बाद क्या होगा, फिर ये घनत्व, हाँ, तापमान फिर कम होने लगता है और घनत्व बढ़ने पर फिर ये नीचे की तरफ आने लगती है। तो इस प्रकार यहाँ जो गर्म वायु है वो ऊपर जाना और ऊपर से फिर ठंडी वायु का नीचे आना, इस प्रक्रिया को ही कन्वेक्शन करंट कहते हैं, ठीक है। यानी कि जो वायु ऊपर गया फिर वो ठंडा होकर गर्म वायु ऊपर जा रही है और वो ठंडी होकर फिर से वापस आ रही है, ठीक है। इसको हम लोग कहते हैं कन्वेक्शन करंट, ठीक है। उसके बाद संवहन के कारण यानी कि कन्वेक्शन करंट के कारण अलग-अलग स्थानों पर जो होता है वायु दाब में क्या होता है, डिफरेंस आ जाता है। यह वायु दाब वायु को अधिक दबाव से कम दबाव वाले क्षेत्र की ओर जाने के लिए क्या करता है, ये प्रेशर देते रहता है। जब गर्म वायु यानी कि कम दबाव के क्षेत्र से ऊपर चली जाती है तो उस स्थान को भरने के लिए तुरंत से क्या होता है कि ठंडी वायु को आना पड़ता है, यानी जो कोल्ड एयर है उसको वापस आना पड़, आना पड़ता है, तो जिसके कारण तेजी, अब ये जो वायु है, ये जो वायु है यहाँ से ये गर्म हो के जा रही है, ठीक है, यहाँ से ये गर्म होके ऊपर की तरफ उठी, लेकिन जब ये एरिया क्या होगा, ये एरिया हो गया खाली, यानी ये हो गया ब्लैंक, ठीक है। ये जब ब्लैंक हो गया तो इस एयर को भरने के लिए तो ये, ये जो एयर है वो ठंडी होके तब तक आएगी, तो ये एरिया यहाँ पर क्या हुआ, दबाव का जो क्षेत्र है वो कम हो गया, ये इस एरिया में दबाव का क्षेत्र कम हो जाता है। और फिर क्या होता है कि इससे एक वहाँ पर दबाव, उस एयर को, उस खाली स्थान को भरने के लिए वहाँ पर और भी तेज़ी से बहुत सारे एयर आते हैं, जिसके कारण वहाँ पर आंधी उत्पन्न हो जाता है, यानी आंधी बनती है। यानी कि कम वायु दबाव का एक ऐसा क्षेत्र बनता है जिसके चारों तरफ अधिक दबाव का क्षेत्र हो, बहुत अधिक प्रेशर से उस खाली स्थान को बढ़ने के लिए आते हैं, भरने के लिए आते हैं, सॉरी। वायु दबाव में अंतर क्या करता है, टेम्परेचर पर भी डिपेंड करता है। तो इसलिए आंधी की घटनाएँ गर्मी के दिनों में ज़्यादा होती हैं, क्योंकि जब टेम्परेचर ज़्यादा होगा, टेम्परेचर सूर्य के कारण जो आसपास की जो एयर है उसको गर्म करके वो ऊपर उठता है, ऊपर उठने के कारण फिर वो नीचे की वायु जो है वहाँ पर उसको फील करने के लिए कोल्ड एयर को आने में टाइम लगता है, जिसके कारण क्या होगा कि जो ये जो आसपास का जो क्षेत्र है वो कम दबाव के क्षेत्र में हो जाता है और उसके बाद वहाँ पर आंधी चलना शुरू हो जाती है। यानी कि काफ़ी तेज़ी से वहाँ पर बाकी जो एयर आते हैं उसको फील करने के लिए तो ये जो आंधी का रूप ले लेता है, ठीक है। तो ये सब गर्मी के दिनों में ही होता है, ये टेम्परेचर पर डिपेंड करता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं ओजोनोस्फीयर। ओजोनोस्फीयर के बारे में तो हमने पढ़ा था, फिर भी हम यहाँ पर देख ले रहे हैं कि यह समताप मंडल का सबसे क्या है, निचला भाग है, जो 15 से 50 किलोमीटर तक की ऊंचाई में फैला हुआ है। इसमें ओजोन गैस की प्रधानता होती है। तो ओजोन यानी कि ओ थ्री ऑक्सीजन का ही मॉलिक्यूल है, ओ थ्री। यह गैस क्या करती है कि सूर्य से जो गर्म और जो पराबैंगनी अल्ट्रावायलेट रेज है उसको, उसकी गर्मी को शोषित कर लेता है और ये पृथ्वी पर बहुत कम मात्रा में अल्ट्रावायलेट रेज आती है। तो ओजोन मंडल का होना बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि ओजोन मंडल धीरे धीरे यदि हम बहुत सारे ऐसे गैसेस होते हैं जो ओजोन मंडल को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो उन सब गैसों का यदि हम यूज़ ना करें तो ओजोन मंडल धीरे धीरे जो क्या है, ये गैस का ही एक परत ही है ना, ऐसा तो नहीं है ना कि एक काफ़ी ज़्यादा एक टीन का परत है कि हाँ उस चीज़ को तोड़ तोड़ दिया जाए। एयर है और वो गैसों का बना हुआ एक मोटा लेयर है जो जो बताया जा रहा है कि 15 से 50 किलोमीटर तक की ऊंचाई में फैला हुआ है। तो ये एयर जो है उसकी डेंसिटी है, ये एयर धीरे धीरे क्या होगा, उतनी देर तेज़ी से जो अल्ट्रावायलेट रेज आती हैं उसको शोषित कर लेती हैं। इनकी यही खासियत है। ऑक्सीजन मॉलिक्यूल जो होते हैं यानी ओजोन ओ थ्री का काम यही होता है। लेकिन यदि ये धीरे धीरे इनका इनकी डेंसिटी कम होती जाएगी, यानी कि ओजोन में अभी सुन सुनने में आता है ना, आप लोग सुने होंगे भी होंगे कि ओजोन के किसी ऐसे क्षेत्र में है जहाँ उत्तरी ध्रुव के कारण वहाँ पर क्या हो, हो गया है, वहाँ पर ओजोन होल हो गया है, जिसके कारण वहाँ पर के बहुत सारे ऐसे रेज हैं वो जो हानिकारक किरणें हैं वो वहाँ प्रवेश करती हैं। हमारे पृथ्वी पर भी ऐसा क्या है कि हम ऐसे ऐसे वस्तुओं का इस्तेमाल करते हैं जिससे कि पराबैंगनी ओजोन का नुकसान होता है। देखिए, ओजोन की प्रति परत की कुछ प्रतिक्रियाएँ नष्ट कर रही हैं, जैसे कि वायुमंडल में कुछ मौजूद गैसें जैसे नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स हैं, एन ओ और एन टू ओ हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, हाइड्रोक्सिल मूलक है यानी ओ एच है और हालोन है, ये सब ओजोन से क्रिया करके उन्हें नष्ट कर देती हैं। क्लोरीन का एक जो परमाणु है सी एफ सी एस यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन से निकलता है, ये लगभग एक लाख ओजोन को अणु को तोड़ सकता है और क्लोरीन परमाणु के एक अणु को ओजोन को प्रतिक्रिया करके ओ टू में बदल देता है, यानी कि जो ओ थ्री की जो प्रतिक्रिया है वो धीरे धीरे बदल रही है, यानी ऑक्सीजन बन रहा है तो ओ थ्री का जो लेयर है वो धीरे धीरे कम होते जा रहा है। ठीक है, आप यहाँ पे देखिए रिएक्शन में आपको दिख रहा होगा, यहाँ जो रिएक्शन आपके बुक में दिया हुआ है कि क्लोरीन प्लस ओजोन रिएक्ट करके क्या बना रहा है, क्लोरीन, और इसके साथ जो ये ऑक्साइड बना रहा है और ये ऑक्सीजन में कन्वर्ट करते जा रहा है। तो इस क्रिया से उत्पन्न सी एल ओ दूसरे ओ थ्री अणु से मिलकर फिर उसे उसे भी ऑक्सीजन मॉलिक्यूल में बदल देता है और फिर एक क्लोरीन परमाणु बनता है। ठीक है, तो ये बार बार जैसे हाल हालोन है, हालोन जिसको मौजूद ब्रोमीन परमाणु भी इसी तरह से क्रिया करता है, एन टू ओ भी ऑक्सीजन परमाणु से क्रिया करके एन ओ बनाता है और ओजोन की जो परतें हैं वो धीरे धीरे नष्ट होती जा रही हैं। तो ओ थ्री को नष्ट करने में हाइड्रोक्सिल का भी दस परसेंट भूमिका है। ठीक है, यहाँ पर जैसे है ओ एच, इसकी भी भूमिका दस परसेंट है। ठीक है, इन सभी गैसें क्या करती हैं, ओजोन को क्षय कर रही हैं, यानी कि डिप्लेक्ट कर रही करती जा रही हैं। तो इन सब सब्सटेंसेस को ओजोन डिप्लेक्ट डिप्लेक्टिंग सब्सटेंसेस भी कहा जाता है। ये गैसें कुछ प्राकृतिक भी हैं और कुछ हमारे खुद के ही बनाए हुए भी हैं। ओजोन परत के क्षय होने से क्या होगा, यदि ये ओजोन परत का क्षय यानी कि नुकसान होगा तो जो अल्ट्रावायलेट रेज है वो पृथ्वी तक पहुंचेगी, जिसके कारण बहुत सारे हानिकारक, बहुत सारे ऐसे हार्मफुल परिणाम भी देखने को मिल सकते हैं हमें। जैसे ओजोन परत के क्षय होने से क्या होगा, समताप मंडल में तापमान में परिवर्तन होगा और संपूर्ण वातावरण को प्रभावित करेगा। अब क्या होगा, मनुष्य की त्वचा में कैंसर, आँख की बीमारी और जो रिप्रोडक्शन सिस्टम है उसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता इससे भी घट सकती हैं। कुछ विशेष पेड़ पौधों की दर वृद्धि की दरों में भी कमी आ जाएंगी। प्रकाश संश्लेषण क्रिया जो घटती है जिस कारण फल और बीज कम हो जाते हैं। तो ओजोन परत के नुकसान होने से बहुत कुछ भी प्रभावित कर सकता है। ठीक है, उसके बाद हम लोग आते हैं आइनोस्फीयर में।
ये है आइनोस्फीयर। आइनोस्फीयर क्या है? समताप मंडल के ऊपर 80 से 600 किलोमीटर 600 किलोमीटर तक की ऊंचाई में को मंडल को आइनोस्फीयर कहा जाता है, ठीक है। यहाँ क्या है, यहाँ पर सूर्य की बहुत सारी, बहुत ही, सूर्य की किरणें बहुत ही प्रखर होती है, यानी कि यहाँ बहुत तेज़ी से, प्रखर मतलब बहुत तेज़ होती है, जिसके कारण क्या है, तापमान बहुत तेज़ी से बढ़ता है। तापमान के बढ़ने से अत्यधिक गर्मी के कारण ऑक्सीजन और हीलियम के कणों का आयोनाइजेशन हो जाता है और आयनों के अधिकता कारण इस मंडल को ही यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आयन में बदल जाते हैं, ठीक है। तो जब आयन में बदल जाते हैं इसीलिए इसको आयन मंडल कहा जाता है। यह अवशोषित कण दिन में सूर्य के प्रकाश से प्राप्त होते हैं और रात में रात में दिन के संचित प्रकाश को आकाश में लौटा देते हैं। तो इस कारण अंधेरी रात में भी कुछ प्रकाश रहता है, इसी कारण अंधेरी रातों में भी कुछ प्रकाश रहता है। इस प्रकाश को ध्रुवीय ज्योति या ऑरा भी कहते हैं। इस ज्योति के उत्तरी ध्रुव के पास सुमेरु ज्योति भी कहा जाता है और दक्षिणी ध्रुव के पास कुमेरु ज्योति भी कहा जाता है, ठीक है। इसका क्या महत्व है आयनोस्फीयर का, यही इम्पोर्टेंस है कि यह मंडल रेडियो तरंगे की पृथ्वी की किरण जो होती है, पृथ्वी की ओर से जो रेडियो तरंगे जो होती हैं वो उसको पुनः उसी मंडल में परावर्तित कर देता है, यानी कि रिफ्लेक्ट कर देता है। इसी से इसी मंडल में होता है। इससे हमें विभिन्न प्रकार के रेडियो स्टेशनों में वायरलेस आवाज़ें भी सुनने को मिलती हैं। आयनोस्फीयर इसलिए इंपॉर्टेंट है because it it reflects and modifies the radio waves. Radio waves को रिफ्लेक्ट करता है, used for communication and navigation. Other phenomenon such as जैसे एनर्जेटिक चार्ज पार्टिकल्स हुआ, कॉस्मिक रेज हुआ, also have an ionizing effect and can contribute to the ionosphere. ये आयनोस्फीयर की कंट्रीब्यूशन से ही होता है, ठीक है। आयनोस्फीयर का ये इंपॉर्टेंस लिख सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास green house effect. What is green house effect, क्या होता है? हरित गृह कहा गया है आपके नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक में, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक छोटा सा क्लिप तैयार किया है। The green house is a house made of glass walls. जैसे कि यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा, यहाँ पे ग्रीन हाउस है, ग्लास का बना बना हुआ ये होता है, ठीक है। तो which allows the sun he sun's heat to go to freely, यहाँ पर सूर्य की किरणें जाएं फ्रीली से, ठीक है, और सूर्य की किरणें आए यहाँ पर फ्रीली, और उसके बाद क्या है कि वो उसको फिर से वापस नहीं जाने देती हैं। तो इसका इसका परिणाम क्या होगा, बहुत सारा हिस्सा इसमें जो सूर्य की किरणें हैं वो इसमें रह जाती हैं, जिसके जिसके कारण वाल जो होता है वो गर्म हो जाता है। तो जिससे कि जो किरणें होती हैं वो वापस नहीं जाती हैं, और जो प्लांट्स होते हैं इन ग्लास के ग्लास वाले हाउस में, ग्लास वाल्स वाले हाउस में, तो इसमें गर्म हो जाता है। इवन विंटर में भी ये गर्म रहते हैं। तो जो ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं वो कौन कौन सी है? कार्बन डाइऑक्साइड है, मीथेन है, ये मेन ग्रीन हाउस गैसेस है, which accumulated in the atmosphere, जो हमारे एटमॉस्फेयर में भी हैं, Form a blanket above the earth. देखिए जैसे कि यहाँ पर ये क्या बनाया है, एक लेयर बना देता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, यहाँ जैसे दिख रहा होगा आप लोग, ये सेकेंड इसमें एक लेयर बनाता है, ये देखिए यहाँ एक लेयर दिख रहा है। और the blanket the blanket allows the infrared infraradiation of short wavelength from the the sun to reach the earth to warm it, ठीक है। उसके बाद ये जो क्या करती हैं कि जो कार्बन डाइऑक्साइड की जो लेयर बन, बना है, वो जो रेडिएशन आता है जो जिसका शॉर्ट वेवलेंथ होता है, उसको ये पृथ्वी को गर्म रखने में काफ़ी काम करते हैं। इसको ये फिर से बाउंसेस बैक बहुत सारे नहीं जा पाती, क्योंकि जो लेयर है उसमें बहुत सारी क्या होती हैं, वो एब्जॉर्ब हो जाती हैं, but it does not allow infra radiation of long wave. तो retention of heat by this gases in the atmosphere is called green house effect. इसी को ही ग्रीन हाउस इफेक्ट कहा जाता है, ठीक है। इन गैसों के वजह से ही ये जो शॉर्ट वेवलेंथ होती हैं, इनको ये कार्बन डाइऑक्साइड का जो लेयर जो होता है वो रोक लेता है। कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन है, ये मेन गैसेस होती हैं, और ये शॉर्ट वेवलेंथ किरणों को रोक लेता है और बाउंसेस बैक नहीं जाने देता, मतलब उनसे बहुत सारी किरणें क्या होती हैं, एब्जॉर्ब हो जाती हैं, जिसको ग्रीन हाउस इफेक्ट कहा जाता है। अब ये बताइए कि यहाँ पर आप लोग को एक चीज़ और आश्चर्य होगा कि जितनी जितनी भी ये गैसेस हैं, ये यदि बहुत ज़्यादा इनकी मात्रा बढ़ने लगेंगी तो क्या होगा, इनका लेयर मोटा होता चला जाएगा, जो कार्बन डाइऑक्साइड का लेयर मोटा होता चला जाएगा, जिससे कि क्या होगा, इसको हम लोग ग्लोबल वार्मिंग भी कहते हैं, ठीक है। इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। और मुझे उम्मीद है कि अभी तक जितना हमने कवर किया आप लोगों को समझ में आएगा, और नहीं भी आए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में इसके रिलेटेड कुछ भी पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगी कि आप लोगों को अच्छे से और समझा सकूँ, ठीक है। और thank you, आप लोग ऐसे ही देखते रहिए। ओके, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Okay, bye bye.